हेलो, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UP bar council advocate registration latest update के बारे में। और आज इस वीडियो में जानेंगे कि UP BAR COUNCIL में वर्तमान समय में किस सीरीज़ तक का रजिस्ट्रेशन हो चुका है और किस सीरीज़ तक का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और आई कार्ड भेजा जा चुका है। चूँकि इसके पहले भी मैंने आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी थी, उसके बाद का ये इन्फॉर्मेशन है, तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा। और जो भी यहाँ पे नए व्यूवर्स आ रहे हैं तो चैनल पे फर्स्ट टाइम जो विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही जो यूपी बार से संबंधित जानकारी है, लेटेस्ट जानकारी वो आपको मिलती रहे। इसके अलावा अगर आप UP BAR COUNCIL के अलावा बीसीआई यानी bar council of India, all India bar examination और विधि से संबंधित जो भी जानकारी चाहते हैं, किसी भी जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे इस चैनल पे क्वालिटी और कंटेंट, क्वालिटी बेस्ड जो है कंटेंट उपलब्ध कराया जाता है। और मैं कोशिश करता हूँ जो भी चीज़ें आपको बताऊँ वो ऑथेंटिक रहे, फेक चीज़ें ना बताई जाए, जो भी जानकारी और इन्फॉर्मेशन आपको दी जाए वो सही दी जाए। तो इसलिए अगर आप इस तरह की चीज़ें चाहते हैं तो चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही साथ मैं उन अपने सभी पुराने व्यूवर्स से कहूँगा कि आप चैनल को अधिक से अधिक शेयर करिए, वीडियो पर कमेंट करिए, लाइक करिए। चूँकि आप सबके लिए मैं इतनी मेहनत करके कोशिश करता हूँ कि आपको इन्फॉर्मेशन दूँ, इसलिए मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराता हूँ। तो मैं आप सबसे उम्मीद करूँगा कि आप जो भी लोग वीडियो को देखेंगे वो अधिक से अधिक उन लोगों तक फॉरवर्ड करेंगे जो इस पेशे से संबंधित है, जो इस फील्ड में आना चाहता है, ताकि उसे अच्छी और सही जानकारी मिल सके, उसकी जो भी प्रॉब्लम्स हो, जो भी समस्याएं हो, वो सॉल्व हो सके। तो चलिए अब ज़्यादा बात न करते हुए सीधे अपनी टॉपिक पे आते हैं और बात कर लेते हैं वर्तमान समय में रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की। तो वर्तमान समय में यानी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, अभी तक की मैं बात कर रहा हूँ, तो अट्ठारह हज़ार सात सौ का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अट्ठारह हज़ार सात सौ तक का रजिस्ट्रेशन हो चुका है और इन लोगों को रजिस्ट्रेशन नंबर अलाट कर दिया गया है। तो जिनका भी अट्ठारह हज़ार सात सौ तक का था उनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। लेकिन जो कार्ड प्रिंट की मैं बात आपको बताने वाला हूँ, वो कार्ड प्रिंटिंग और सर्टिफिकेट जो प्रिंटिंग होती है उसका कार्य जो है बहुत स्लो चल रहा है। तो अभी फ़िलहाल मैं बता रहा हूँ आपको बारह हज़ार दो सौ तक का ही कार्ड प्रिंट हुआ है, आपका सर्टिफिकेट प्रिंट हुआ है और आपने जो फॉर्म में एड्रेस दिया हुआ है उस एड्रेस पे भेजा जा चुका है। तो 18,700 तक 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 का रजिस्ट्रेशन तो हो चुका है, लेकिन जो 12,200 तक के ही कार्ड आपके आपके जो एड्रेस हैं उस एड्रेस पे भेजे गए हैं। तो कोरोना इस समय देख रहे हैं काफ़ी तेज़ी से फैला हुआ है, इसलिए अब इस प्रोसेस में थोड़ी जो है धीमी जो कार्य जो धीमा होने लगा है, इसलिए अब जो है इतना आप गैप देख रहे हैं 18,700 और 12,200, तो बस इसी बस ये सिर्फ कोरोना की वजह से इतना गैप दिख रहा है। तो आप लोग बिल्कुल घबराइए नहीं। 12,200 तक का जिनका रजिस्ट्रेशन था, नंबर था उनका, उनके एड्रेस पे ये सर्टिफिकेट और आई कार्ड भेजा जा चुका है। आप लोग बिल्कुल ना परेशान हो, क्योंकि आप लोग देखते हैं कमेंट करते हैं कब तक पहुंच जाएगा। देखिए थोड़ा समय लग रहा है, मैं आपको बता रहा हूं, स्पीड पोस्ट से भी जाने में समय लग रहा है, चूँकि प्रोसेस जो इस समय कोरोना महामारी है इस वजह से इसमें काफ़ी डिले हो रहा है, तो इसलिए बिल्कुल ना घबराएं, आपका बहुत जल्दी पहुंच जाएगा। अभी आपको पता है कि aibe17 का फॉर्म भी नहीं आया है। aibe16 का जो रिज़ल्ट है वो फरवरी के फर्स्ट वीक में आएगा, उसके बाद से ही फॉर्म आएगा। तो आप लोग बिल्कुल घबराइए नहीं, आपके एग्ज़ाम तक सबका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और सब लोग aibe17 का फॉर्म भर जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि जो भी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दिया हूं आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक कमेंट करिए, शेयर कीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।